Good morning dear students, after long time जो है वो हम इस वीडियो को कंटिन्यू कर रहे हैं। तो ये वीडियो स्किल एनहांसमेंट के लिए जो है और हम कर रहे थे Pesticide Chemistry, तो उसमें मैं आपको चैप्टर टू करवा रहा था। तो चैप्टर टू में जो है वो हम सिंथेसिस, स्ट्रक्चर एंड यूज़ की जो है वो हम कुछ पेस्टिसाइड्स के बारे में जो है वो बात कर रहे थे। तो इसमें जो है वो सबसे पहले मैंने आपको ऑर्गेनो क्लोरीन जो मेरे पास इंसेक्टिसाइड्स थे मैंने आपको उनके बारे में बताया। तो इसमें हमने बेंजीन हेक्सा क्लोराइड बी एच सी और जो है वो डी डी टी का जो है वो सिंथेसिस और इसका यूज़ देखा था, ठीक है। तो उसी कड़ी को आगे कंटिन्यू करते हुए मेरे पास आगे जो नेक्स्ट कैटेगरी आती है चैप्टर टू की, वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वो है ऑर्गेनोफॉस्फेट्स, ठीक है। जैसा कि मेरा इसमें जो है वो हेडिंग है। तो ऑर्गेनोफॉस्फेट्स जो है क्या होते हैं, उनके आपके सिलेबस में कौन से example हैं, उनकी सिंथेसिस और यूज़ जो है वो कैसा रहेगा, वो सारा अब हम इसमें डिस्कस करेंगे वन बाय वन, ठीक है। तो जब भी आप ऑर्गेनोफॉस्फेट्स पढ़ते हैं तो सबसे पहले आपको ये नाम ध्यान में रखना है कि इनका जब हम नाम लिखेंगे तो हम इनको जो है वो इस तरीके से लिखते हैं, फॉस्फोरोथायोएट, ठीक है। अभी वन बाय वन आपको इसमें पता चलेगा। तो ऑर्गेनोफॉस्फेट्स देखो क्या होते हैं। फॉस्फेट्स यहीं से मुझे पता चल रहा है कि इसमें फॉस्फोरस आएगा और ऑर्गेनो मतलब कोई ऑर्गेनिक ग्रुप जो है वो जुड़ा हुआ होगा। तो इनकी डेफिनेशन क्या है, इनकी डेफिनेशन है these are the esters of phosphoric acid, ठीक है। ये एस्टर्स हैं किसके, फॉस्फोरिक एसिड के हो सकते हैं या फॉस्फोरिक एसिड के ना होके ये थायोफॉस्फोरिक एसिड के एस्टर हो सकते हैं या डाईथायोफॉस्फोरिक एसिड के एस्टर हो सकते हैं। कोई भी जो है वो किसी का भी जो है इन तीनों में से किसी का एस्टर जो है वो हो सकता है। तो थायोफॉस्फोरिक एसिड क्या होते हैं, फॉस्फोरिक एसिड क्या होते हैं, ये देख लेते हैं। तो सबसे पहले फॉस्फोरिक एसिड की बात करूँ तो इसका फार्मूला होता है H three P O four. तो ये phosphorus double bond O, phosphorus पांच बॉन्ड बनाता है और ये तीन ओ एच ग्रुप जो है उस तरीके से ये लगे हुए होते हैं, ठीक है। तो ये फॉस्फोरिक एसिड है, आप ध्यान दें इसके नाम के साथ एसिड लगा होता है। तो ये, ये वाला एच, ये एच और ये एच, ये तीनों एच जो है वो क्या होते हैं, प्रोटोनिक जो है वो हाइड्रोजन होते हैं या एसिडिक हाइड्रोजन होते हैं, ये एच पॉजिटिव की फॉर्म में रिलीव कर सकते हैं। तो आपको पता ही है कि ये फॉस्फोरिक एसिड का मेरे पास एक सिंपल फार्मूला है। जब आप इसका एस्टर बनाओगे तो वो जो एस्टर होगा इस फॉस्फोरिक एसिड का वो क्या कहलाएगा, ऑर्गेनोफॉस्फेट कहलाएगा, ठीक है। अब थायोफॉस्फोरिक एसिड क्या होता है, आपने सिंपली इस ऑक्सीजन की जगह क्या लगा देना है, सल्फर यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर देना है। तो सल्फर का जब हम नाम लिखते हैं तो कई बार हम इसको थायो भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये मेरे पास बन जाएगा थायोफॉस्फोरिक एसिड बन जाएगा। सिमिलरली अगर ये जो ओ एच ग्रुप लगा हुआ है यहाँ पे मैं इस ऑक्सीजन को रिप्लेस करके एस लगा देता हूँ, अगेन एक सल्फर मैंने लगा दिया तो मेरे पास दो सल्फर हो जाएंगे, तो नाम मेरा बन जाएगा थाई डाई थायोफॉस्फोरिक एसिड, ठीक है, क्या नाम बनेगा डाई थायोफॉस्फोरिक एसिड। तो ये फॉस्फोरिक एसिड ही इनका जो है वो कॉमन नाम रह रहा है। बाकी मैंने सब्स्टिट्यूशन सल्फर से की, एक सल्फर से की तो थायो, दो से कर दी तो मेरे पास क्या हो जाएगा डाई थायोफॉस्फोरिक एसिड।
ठीक है, एक और बड़ा इंपॉर्टेंट example है इसमें। अब ये बोलता है कि जो OH लगे होते हैं, ठीक है, आप इनमें भी जो है वो H की जगह कोई अल्काइल ग्रुप लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ ओ एच हाइड्रोजन को हटा के क्या लगा दिया, alkyl group C H three C H three, ठीक है। तो इसका नाम बन जाएगा, पहले इनका नाम आ जाएगा डाईमिथाइल, ये दो लगे हुए हैं डाईमिथाइल, और बेसिक रेजिड्यू तो वही रहा डाईथायो फॉस्फोरिक एसिड, ठीक है। ये दो सल्फर की वजह से क्या आ जाएगा, डाईथायो फॉस्फोरिक एसिड। लेकिन जब हम ऑर्गेनोफॉस्फेट्स की बात करते हैं तो उनके नाम के एंड में जो है वो जनरली हम क्या लगा देते हैं, फॉस्फोरो थायोवेट, मतलब एक सल्फर और एक फॉस्फोरस तो मिनिमम जो है वो वहाँ पे प्रेजेंट होता ही है, ठीक है। तो इन तीनों, एक दो तीन, ये चार मेरे पास जो हैं ये एसिड्स हैं, इन चारों का जो है वो कोई भी आप एक ले लो इसमें से, इसका जो एस्टर होगा उसको क्या बोलेंगे, ऑर्गेनोफॉस्फेट बोलेंगे, ठीक है। अब एस्टर क्या होता है, आपको मैंने ये बॉक्स में इधर बताया हुआ है, ठीक है, ये आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन आपको फिर भी रिवाइज करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि जब कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल आपस में मिलकर जो है वो रिएक्शन करते हैं तो आपके पास क्या बन जाता है, एस्टर बन जाता है, ठीक है। ये एच पॉजिटिव की प्रेजेंस में ये रिएक्शन जो है वो एसिड की प्रेजेंस में होती है, क्योंकि रिवर्सिबल है, तो हम इसको फॉरवर्ड डायरेक्शन में करने के लिए जो है इसमें एसिड जो है वो डालते हैं, ठीक है। तो कार्बोक्सिलिक एसिड का OH ग्रुप और अल्कोहल का जो है वो एच ग्रुप जो है वो यहाँ से एलिमिनेट हो जाएगा और आपके पास किसकी फॉर्मेशन हो जाती है, एस्टर की फॉर्मेशन हो जाती है, ठीक है। सी एच थ्री सी ओ और ये ओ सी एच थ्री इसका ग्रुप जो है वो इस रेजिड्यू के साथ जुड़ जाएगा, यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल एलिमिनेट हो जाएगा। तो ये तो जस्ट आपको दिखाने के लिए कि एस्टर जो है वो कैसे बनता है। तो इन चारों में से कोई एक जो है वो आप एस्टर बना लो किसी एक का, तो वो क्या कहलाएगा, ऑर्गेनोफॉस्फेट कहलाएगा, ठीक है। तो इनका जनरल फार्मूला भी जो है वो किसी बुक से मैंने जो है वो लिया हुआ है। इनका जनरल फार्मूला होता है कि एक एक फॉस्फोरस है, उसके साथ डबल बॉन्डेड ये सल्फर है, और ये जो है वो रेस्ट जो है वो तीन बॉन्ड लगे हुए हैं, ओ आर ग्रुप दो जुड़े हुए हैं इस फॉस्फोरस के साथ और एक ओ आर डैश जो है वो एक और ग्रुप जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। यहाँ पे इसको ब्रैकेट में मैंने इसलिए भी लिखा, इसको इकट्ठा भी लिख सकता था यहाँ पे ओ आर थ्री डैश, क्योंकि ये वाला ग्रुप जो है वो जनरली वेरी कर जाता है आपका, ठीक है। यहाँ पे ओ आर की जगह जो है वो कोई बार सल्फर भी लगा होता है, है ना, जैसे मैंने आपको ऊपर इस केस में बताया कि यहाँ पे सल्फर भी लगा होता है, ठीक है। तो इसीलिए इसको मैंने ब्रैकेट में रखा कि ये जो है वो वेरी कर सकता है, ठीक है। जरूरी नहीं है कि इसमें यहाँ ऑक्सीजन या सल्फर भी हो सकता है। तो यहाँ मैंने लिखा है कि R is alkyl group and R dash is a substituted alkyl group. तो अब जो है थोड़ी सी मैं और बात आपको बता दूँ ऑर्गेनोफॉस्फेट्स की, कि जो फॉस्फोरस एटम होता है ऑर्गेनोफॉस्फेट में, ये इलेक्ट्रोफिलिक इन नेचर होता है। इलेक्ट्रोफिलिक का मतलब होता है कि इसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है। ये पार्शियल पॉजिटिव चार्ज क्यों आता है, क्योंकि फास्फोरस जो होता है ये जुड़ा हुआ होता है highly electronegative atom like oxygen sulphur के साथ। तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो होती है वो सल्फर या ऑक्सीजन पे रिसाइड करती है, तो फास्फोरस पे ऑटोमेटिकली चार्ज कैसा आ जाएगा, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। एंड मोर ओवर ये जो फास्फोरस होता है ये आपके पास जो है वो फिनाइल ग्रुप्स के साथ जो है वो ये अटैच होता है या एरोमेटिक फिनाइल ग्रुप्स के साथ अटैच होता है, जिसकी वजह से जो है वो उनका इलेक्ट्रॉनिक विड्रॉइंग नेचर होता है। तो वो फॉस्फोरस पे क्या क्रिएट करते हैं, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज जो है वो क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रोफाइल फिलिक जो है ये फॉस्फोरस होता है। इलेक्ट्रोफिलिक का मतलब क्या हो गया, इलेक्ट्रोफाइल है ना। इलेक्ट्रोफाइल्स क्या होते हैं, जो इलेक्ट्रॉन लविंग होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन लविंग कौन होगा, जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होगा वही तो इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। तो ये जो फॉस्फोरस होता है इसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होने की वजह से ये जो ऑर्गेनोफॉस्फेट्स होते हैं ये पानी में क्या होते हैं, सॉल्यूबल्स होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं, सॉल्यूबल होते हैं, इसमें घुल जाते हैं। Due to electrophilic nature it become soluble in water, ठीक है। तो मैंने यही बात इसमें लिखी हुई है। थोड़ी सी मोड ऑफ एक्शन की बात कर लेते हैं कि ऑर्गेनोफॉस्फेट्स जो है कैसे ये रिएक्ट करते हैं। तो ये बोलते हैं कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग नेचर जो होता है of oxygen and rest of the phenyl groups makes the phosphorus atom more electrophilic, ठीक है। Hence it attacks the nucleophile. तो ये इलेक्ट्रोफाइल होने की वजह से फॉस्फोरस जो होता है ये न्यूक्लियोफाइल के साथ जो है वो रिएक्ट कर जाता है, ठीक है। क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल आपस में रिएक्ट करते हैं, ठीक है। न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, जिसके ऊपर जो है वो नेगेटिव चार्ज हो उसको हम न्यूक्लियोफाइल बोल देते हैं, ठीक है। तो कोएंजाइम ए, ठीक है, ये हमारी जो है वो आ, जिसको मैं क्या बोलूँ आप, कोएंजाइम ए जो होता है ये हमारे सेल्स में जो है बायोलॉजिकल सेल्स में जो है ये प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो ये उसको क्या कर देता है, उसके ऊपर ये अटैक कर देता है और उसको फॉस्फोराइलेट कर देता है, ठीक है। तो मतलब एक, ये एक तरीके से इसका मैकेनिज्म हो सकता है, लेकिन जनरली इसका mechanism of action of organophosphate is similar होता है मैमल्स में, ठीक है, ह्यूमन बींग्स में, इंसेक्ट्स में, सब में जो है वो एक जैसा होता है। ऐसा नहीं है कि ह्यूमंस में अलग हो और मैमल्स और इंसेक्ट्स में अलग हो। ऑर्गेनोफॉस्फेट बेसिकली ये क्या है, इंसेक्टिसाइड्स हैं, ये ध्यान रखना है आपने। ये जो आप पढ़ रहे हो सेकंड कैटेगरी ऑर्गेनोफॉस्फेट्स की, ये क्या है, इंसेक्टिसाइड्स हैं। And they affect the central nervous system, ठीक है। ये पूछा जा चुका है कि ऑर्गेनोफॉस्फेट्स जो है वो क्या होते हैं, ये इंसेक्टिसाइड होते हैं, किसको अटैक करते हैं, ये नर्वस सिस्टम को अटैक करते हैं, ठीक है। They act on the enzyme, ये बेसिकली एक एंजाइम होता है एसिटाइल कोलिन एस्ट्रेज, ठीक है। मैं फिर से बोल देता हूँ, फिर से मैं रिपीट करता हूँ, एसिटाइल कोलिन एस्ट्रेज, ठीक है। तो इस एंजाइम के ऊपर जो है ये अटैक करते हैं। ये एंजाइम हमारी बॉडी में भी प्रेजेंट होता है, ठीक है, ये लोअर ऑर्गेनिज्म में भी जो है वो प्रेजेंट होता है। तो ये एसिटाइल कोलिन एस्ट्रेज बेसिकली क्या करता है, ये ये एक हमारा न्यूरोट्रांसमीटर होता है, एक तरीके से आप समझो कि एक मॉलिक्यूल होता है, न्यूरोट्रांसमीटर होता है एसिटाइल कोलिन, ठीक है, लिखा है मैंने। तो वो बड़ा जरूरी होता है, ठीक है। हमारे जो नर्वस सिस्टम होता है, हमारी बॉडी का जो नर्वस सिस्टम होता है, जो भी सिग्नल्स हमारी बॉडी में चलते हैं वो वो उनको कौन गवर्न करता है, ये ये केमिकल एसिटाइल कोलिन, ठीक है। और इस एसिटाइल कोलिन को कौन रेगुलेट करता है, एक एंजाइम होता है एसिटाइल कोलिन एस्ट्रेज। अब ये जो ऑर्गेनोफॉस्फेट होते हैं इस एंजाइम को ही पकड़ लेते हैं, तो ये सारा मैकेनिज्म रुक जाता है और हमारा जो नर्वस सिस्टम है वो फेल हो जाता है, they are fail to respond, ठीक है। तो नर्वस डिसऑर्डर हो जाता है और इंसेक्ट्स की या जो भी आपके पास जो है वो ह्यूमन बीइंग है उसकी डेथ हो जाती है, ठीक है। तो ये वेरी हार्मफुल जो है बेसिकली ऑर्गेनोफॉस्फेट्स जो है वो रहेंगे, ठीक है। डेंजरस पेस्टिसाइड डेंजरस तो हैं ही हैं, ठीक है, एक लिमिट से आप चले जाएंगे तो डेंजरस ही होंगे, ठीक है। अच्छा, अगर टॉक्सिसिटी के मैं कंपेरिजन करता हूँ तो ये जो ऑर्गेनोफॉस्फेट्स होते हैं they are less toxic as comparison to the organochlorine insecticide. Toxic तो हैं लेकिन कम टॉक्सिसिटी इनकी होती है जो हमने पीछे डीडीटी और गैमीजेन जो है वो पढ़े थे, ठीक है। Because they do not persist in the environment, ये एनवायरनमेंट में ज़्यादा देर तक परसिस्ट नहीं करते, ये डिग्रेडेड कर जाते हैं, ये टूट जाते हैं। लेकिन ऑर्गेनोक्लोराइन्स की खास बात ये थी कि वो एनवायरनमेंट में परसिस्ट करते थे, एकामुलेट हो जाते थे, जिसकी वजह से बायोमैग्निफिकेशन होती थी और वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल जो है वो जो है वो रहते थे सोसाइटी के लिए। और ये वाटर सॉल्यूबल भी होते हैं। ऑर्गेनोफॉस्फेट्स की खास बात क्या है कि ये पानी में घुल जाते हैं, ठीक है। तो आपके पास जो दो, दो कॉमनली आपके पास जो पेस्टिसाइड आपके सिलेबस में हैं वो है Malathion एंड Parathion, ठीक है। तो इन दो पे क्वेश्चन पूछा जाएगा आपको कि Malathion और Parathion के ऊपर, ठीक है। 2020 में अभी के पेपर में आपको क्वेश्चन आया था, give a method to to synthesize the malathion, what are its use. ये सात नंबर का क्वेश्चन जो था वो आपका एज it is ही बन जाता है, ठीक है। तो Malathion की आपको सिंथेसिस आनी चाहिए, Parathion की भी सिंथेसिस आनी चाहिए, वो कोई भी आपसे पूछ सकता है। इस बार ये 2020 में पूछा है। मैं आपको क्वेश्चन पेपर भी दिखा देता हूँ, ये देखिए। तो ये मेरा जो है वो उसमें क्वेश्चन है, give a method to section B की मैं मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, give a method to synthesize the malathion what are its uses. ये सात नंबर का देखो क्वेश्चन आपको बन गया है, ठीक है। तो हो सकता है अगली बार वो Parathion का पूछ ले या हो सकता है Malathion का रिपीट करे, आपको तो अच्छे से करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आप उसका स्ट्रक्चर डिस्कस करो कि Malathion का स्ट्रक्चर क्या होता है, ठीक है। तो अब आपको थोड़ा सा आइडिया लग ही गया है कि इसमें किस तरीके का जो है वो स्ट्रक्चर होगा। तो देखो P double bond S O C S three O C S three, इसमें मिथाइल ग्रुप होता है Malathion का, एम स्टैंड फॉर, आप यहीं से ध्यान रखना, एम स्टैंड फॉर मिथाइल, यहाँ से तो ये हिंट है आपके लिए कि यहाँ पे आपके पास मिथाइल लगा होता है, ठीक है। फिर आपके पास एक ब्रिजिंग सल्फर इस तरीके से एस रहेगा आपके पास और यहाँ पे आपने इसको मिला देना है, ठीक है। और यहाँ पे एक ये, ये बड़ा रेजिड्यू बनाना है, कैसे बनाओगे, पहले सी एच बनाओ इधर और इधर सी एच टू बनाओ, बना दिया। उसके बाद एक कार्बोनाइल ग्रुप ऐसे लगाओ, C double bond O O, इधर भी आप लगाओ C double bond O O, और इसके साथ सी टू एच फाइव और इसके साथ भी सी टू एच फाइव, ठीक है। तो पॉज करके इसका स्ट्रक्चर जरा ध्यान से दें, इसलिए थोड़ा टाइम दें, फिर आपको जो है वो याद हो जाएगा। और उसको दस बार अपनी कॉपी पे जो है वो आप बनाएं, तब आपको जो है वो चल के याद रहेगा, अदरवाइज आप इसको भूल जाएंगे, ठीक है। तो कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल है ये, ठीक है। आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको स्ट्रक्चर ही आ जाएगा। हालांकि आपको तो सिंथेसिस मेन है इसकी, तो मैं इसका नाम भी आपको बताता हूँ कैसे इसका नाम करना है। तो ये वाला सल्फर लिया मैंने, सल्फर, और ये वाला one two one comma two, इन दोनों पोजीशन पे कार्बोनाइल ग्रुप लगा हुआ है देखो, ठीक है। तो ये मैंने बना दिया वन कॉमा टू डाई, कितने ग्रुप लगे हुए हैं, दो। तो मैं इसको ले लिया, आपके पास ये क्या बन जाएगा देखो, ये बन जाएगा ये इथॉक्सी, ये भी इथॉक्सी और ये कार्बोनाइल। तो one comma two di ethoxy carbonyl, ठीक है, हो गया ये। और ये जो C H C H two है इसको मैंने बोला इथाइल, ठीक है। और इन दो ऑक्सीजन पे क्या लगा हुआ है, मिथाइल ओ ओ, डाईमिथाइल, और आपको मैंने नाम बताया था फॉस्फोरो डाईथायोएट। डाईथायोएट क्यों लगा? क्योंकि दो सल्फर है, दो सल्फर नहीं होते तो इसको मैं फॉस्फोरो थायोएट ही बोलता, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसका जो है वो स्ट्रक्चर पहले याद करें। तो 1950 में इसको सबसे पहले जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया था एंड मोस्ट वाइडली यूज्ड ये इंसेक्टिसाइड है, ठीक है। Malathion बेसिकली कैसे होता है, अगर आपको मैं अपीयरेंस की बात करूँ तो जैसे हमारा कफ सिरप की बॉटल होती है, ये सेम Malathion भी वैसे ही कफ सिरप जैसी बॉटल्स में जो है वो दिया जाता है। वैसे ये जो है वो कलरलेस जो है वो थोड़ा सा लिक्विड होता है। तो हम क्या करते हैं कि जैसे अगर आप, आपको मान लो आपको Malathion का छिड़काव करना है अपने खेतों में, क्योंकि Malathion का काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है वेजिटेबल पे या क्रॉप्स पे, ठीक है, बचाने के लिए जो हमारे जो है वो फार्मर्स जो इसका यूज़ करते हैं, तो कैसे करेंगे, जैसे मैंने आपको बताया कि जैसे मान लो आपके पास जो है वो एक बॉटल है छोटी, ठीक है, उसमें लिक्विड की फॉर्म में होता है Malathion, तो आपने इसका एक चम्मच लिया और उसको जो है वो उसमें आपने एक बड़ी बकेट में डाल दिया। उस बड़ी बकेट को आपने अच्छे से स्टर किया और उसको जो है वो स्प्रे वाले जो हमारे पास कैन होते हैं जिसको हम पीठ पे लगा के चलते हैं और उसके बाद उसके बाद जो हम उसको स्प्रे करते हैं, तो इस तरीके से Malathion का इस्तेमाल किया जाता है खेतों में, ठीक है। अब रही इसकी सिंथेसिस की बात, तो इसकी सिंथेसिस की जाती है फॉस्फोरस पेंटासल्फाइड से इन प्रेजेंस ऑफ मिथेनॉल, ठीक है। मिथेनॉल में इसकी रिएक्शन की जाती है जी, टोल्यूइन की प्रेजेंस में इसकी रिएक्शन की जाती है। तो सबसे पहले आपके पास बनता है डाई मिथाइल डाईथायोफॉस्फोरिक एसिड, जो आपको मैंने सबसे पहले बताया था, ठीक है, जब हम स्ट्रक्चर कर रहे थे स्टार्टिंग के। तो क्या बनता है आपके पास, di methyl di methyl phos di methyl dithiophosphoric acid, ठीक है, ये इंटरमीडिएट बनता है। ये इंटरमीडिएट जो होता है फर्दर इसकी रिएक्शन की जाती है डाई इथाइल मैलिएट के साथ, ठीक है। मैलिएट होता है C H double bond C H, और इधर को भी एस्टर बनाना आपने और इधर को भी सेम एस्टर बनाना है, C double bond O C two H five, C double bond O C two H five. तो इसके इस इसी तरीके से आप इसका डिजाइन बनाएँ और इसका इधर आप क्या लिखें, डाई मिथाइल डाईथायोफॉस्फोरिक एसिड। फिर आपने क्या करना है कि इस एस एच की रिएक्शन जो है वो हो जाती है, यहाँ से ये सल्फर जो है वो इस कार्बन पे अटैक करता है और ये पाई बॉन्ड इस तरफ को मूव कर जाता है और यहाँ से एच पॉजिटिव आपका इधर जुड़ जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपके पास जो है वो ये रिएक्शन हो जाएगी P double bond S O C S three O C, ये ऐसे रहा, ये एस, ये सल्फर जो है वो इस कार्बन पर अटैक करेगा सी एच, और जो एच पॉजिटिव था वो इधर चला जाएगा सी एच टू, ठीक है। बेसिकली आपने इस पोर्शन को और एक एच को यहाँ दोनों कार्बन पे ऐड करना है जो डबली बॉन्डेड कार्बन एटम है, ठीक है, और वहां सिंगल बॉन्ड आ जाएगा तो आपके पास ये स्ट्रक्चर किसका बन जाएगा, Malathion का स्ट्रक्चर बन जाएगा, ठीक है। तो कुछ नहीं किया जी हमने, phosphorus pentasulphide is treated with methanol in toluene solvent to produce dimethyl dithiophosphoric acid intermediate. This intermediate is isolated and further treated with diethyl maleate to produce the Malathion. इस तरीके से आप वर्डिंग लिख दें। जब आप सिंथेसिस करते हैं तो आप बिल्कुल अच्छे से करें, एरो लगा के करें, ठीक है, खुले पेज में आपने करनी है ये, और करेक्ट स्ट्रक्चर बनाएं और थोड़ी सी थ्योरी लिखें, आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। अब रही इसकी यूज की बात, तो ये non systematic broad spectrum insecticide होता है। मैंने आपको फ़र्स्ट चैप्टर में बताया था कि सिस्टमेटिक और नॉन सिस्टमेटिक पेस्टिसाइड्स क्या होते हैं। तो नॉन सिस्टमेटिक पेस्टिसाइड मतलब इनको कहीं से भी प्लांट जो है वो अब्जॉर्ब कर सकता है। अगर ये सिस्टमेटिक होता तो सिस्टमेटिक तरीके से चलता, पहले रूट्स अब्जॉर्ब करती, फिर वो स्टेम में जाता, फिर वो फिर वो जो है वो उसके बाद लीव्स में जाता है, इस तरीके से मतलब सिस्टमेटिक तरीके से वो चलता है। लेकिन नॉन सिस्टमेटिक है, जैसे आप स्प्रे करते हो तो लीव्स के थ्रू, स्टेम के थ्रू, कहीं से भी जो है वो एंटर कर जाएगा प्लांट्स में, ठीक है। तो it is widely used in agriculture for nearly all fruits, ठीक है, all vegetables, fields, crops and household जो है वो इंसेक्ट्स में जो है ये यूज किया जाता है, ठीक है। It is also effective against mosquito, flies flies and external parasites on the livestock, ठीक है। जितने भी हमारे पास घरों में जो है वो काउ बफेलोज होते हैं तो उनके ऊपर जितनी भी जो है वो मक्खी मच्छर वगैरह सारे बैठते हैं तो वो उनको कंट्रोल करने के लिए भी हम इसका छिड़काव जो है वो कर देते हैं। It is also use to treat the lice in the human beings. It is hundred times less toxic than the parathion. अभी हम अगला पढ़ेंगे पैराथियोन, तो उससे ये कम टॉक्सिक होता है, इसलिए Malathion का जो है वो ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। एक आपको मैं नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से बात बता दूँ, एच I L देखो हमारे पास जो है वो इंडिया में जो है वो एक हमारे पास जो है वो कंपनी समझ लो आप, हिंदुस्तान इंसेक्टिसाइड लिमिटेड जो है हमारे पास एक फर्म है, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट के साथ मिलके जो है ये काम करती है, ये इंसेक्टिसाइड्स का जो है वो क्या करती है, सिंथेसिस करती है, ठीक है। पेस्टिसाइड का जो है वो सिंथेसिस करती है। इसके तीन सेंटर हैं, तीन जगह जो है वो इसके हेड क्वार्टर हैं, एक बठिंडा में, एक मुंबई में और एक कोची में, ठीक है। तो 1954 में इसको एस्टेब्लिश किया था और जो एग्रीमेंट था, अभी एक लेटेस्ट न्यूज़ थी जून 2020 में, एक एग्रीमेंट हुआ था इंडिया और ईरान के बीच में, जिसमें 25 मीट्रिक टन जो है वो हम Malathion जो है वो ट्रांसपोर्ट करेंगे, किसको, ईरान को जो है वो हम ट्रांसपोर्ट करेंगे, ठीक है। क्यों ट्रांसपोर्ट करेंगे, क्योंकि अभी आपने जो है वो गर्मियों में सुना होगा कि ठीक है कि जो लोकस्ट होते हैं, जिसको हिंदी में बोलते हैं टिड्डी दल, ठीक है, जिससे जो है फार्मर्स को काफ़ी क्षति पहुंचती है, पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो है, क्योंकि ये ये चला था आपके पास, इसका जो सेंटर था वो था ईरान, ठीक है। तो वहाँ से होते हुए ये अफगानिस्तान, पाकिस्तान के थ्रू होते हुए ये कहाँ तक पहुँच गया था, नॉर्थ इंडिया के कुछ जो है वो राज्यों में जो था वो ये पहुँचा था, ठीक है। तो बेसिकली इंडिया ने एक एग्रीमेंट किया कि जो लोकस्ट होते हैं, जो टिड्डी जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए कि उसका सेंटर ही क्या था, सबसे पहले ईरान था, वहाँ वहाँ से जो है वो उसके जो है वो लार्वा जो है वो बड़े होके जो है वो बड़े होते हैं और फिर वो हवा में जो है वो काफ़ी डिस्टेंस तक जो है वो माइग्रेट करते हैं। तो उन्होंने कहा कि इसको लार्वा स्टेज पे किल करने के लिए जो है वो उन्होंने Malathion जो है वो ईरान को जो है वो सर्व करेंगे। तो ये करार हुआ था अभी जून 2020 में, तो इसलिए न्यूज़ में था कि Malathion जो है वो इंडिया जो है ट्रांसपोर्ट करेगी, किसको, ईरान को ट्रांसपोर्ट करेगी। और बनाने वाले कौन है, एच I L, ठीक है, हिंदुस्तान इंसेक्टिसाइड लिमिटेड, ठीक है।
तो ये मैराथियन के बारे में था। उसके बाद मैं जल्दी से आता हूँ पैराथियन पे। तो आप इसकी सिंथेसिस करें, कंपेयर करें Malathion और Parathion को, तो आप इसको 10-10 बार अपनी कॉपी पर प्रैक्टिस करें तभी आपको ये याद होगा, ठीक है। ये भी इंसेक्टिसाइड है जी, is also called as ethyl parathion और डाई इथाइल पैराथियन, इसको कुछ भी बोल देते हैं, इसका कॉम-, कॉमन नाम है। लेकिन जो लोकल नेम है जिस ट्रेड के अंदर ये बिकता है पैलाथियन, पैराथियन, वो है फॉलिडॉल। उसको क्या बोल देते हैं हम, कई बार फॉलिडॉल भी इसको बोल देते हैं। तो इसमें क्या करना है जी, मिथा, जो आपके पास Malathion था उसमें मैंने मिथाइल ग्रुप आपको बताया था, एम फॉर मिथाइल ग्रुप, लेकिन पैराथियन में इसका कॉमन नाम है इथाइल पैराथियन। क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें इथाइल ग्रुप लगे होते हैं। तो ये वाला स्ट्रक्चर तो सेम है, P double bond S O C two H five O C two H five, बस यहाँ पे सल्फर नहीं होती, यहाँ ऑक्सीजन होता है और यहाँ पे नाइट्रोबेंजीन जुड़ी हुई होती है, ये एन ओ टू, ठीक है, पॉजिटिव और ये नेगेटिव है ना। मैंने यहाँ पे इस तरीके से बताया, पॉजिटिव और नेगेटिव और डबल बॉन्ड हो, नाइट्रोबेंजीन ऐसे आप बना दो और इस ऑक्सीजन की यहाँ लिंकेज कर दो। इसमें सल्फर नहीं होता, मतलब सल्फर की लिंकेज नहीं होती, एक सल्फर तो इधर है। तो उसका नाम क्या आता है देखो, ओ ओ डाई इथाइल, यहाँ पे ओ ओ डाई इथाइल और इसी ऑक्सीजन पे जुड़ा हुआ है, इस ऑक्सीजन पे जुड़ा हुआ है आपके पास ये नाइट्रोफिनाइल, ठीक है, फोर नाइट्रोफिनाइल फॉस्फोरोथायोएट। अब इसमें डाईथायोएट नहीं है क्योंकि इसमें दो सल्फर नहीं है, तो इसको क्या बोलेंगे, फॉस्फोरोथायोएट, ठीक है। सिंथेसिस पे आते हैं जी जल्दी से। तो इसकी सिंथेसिस जो हम करेंगे, अगेन मैं इसकी सिंथेसिस करूंगा di ethyl di thio phosphoric acid से। किससे करूंगा आपको तो ये याद रखना है भाई, बनेगा किससे ये, di ethyl di thio phosphoric acid से। तो जैसे ही मैं इसका नाम लेता हूं तो कोई डिफिकल्ट नहीं है, एक बार मैं फिर रिपीट करता हूं, di ethyl di thio phosphoric acid, ठीक है। तो ये इसका स्ट्रक्चर है, इसके मैंने दो मोल्स लिए, इसकी रिएक्शन मैंने क्लोरीन के साथ कर दी, सी एल टू के साथ कर दी। तो आपको करना क्या है बेसिकली, आपको करना क्या है कि ये जो दो मोल इसके हैं और तीन मोल इसके हैं, तो टोटल क्लोरीन कितने हुए इसमें, three into two six chlorine, और ये मेरे दो मोल है। तो आपको क्या करना है कि इन छह क्लोरीन में से, छह क्लोरीन में से यहाँ पे हाइड्रोजन एक है लेकिन है इसके दो मोल, तो दो एच सी एल निकल जाएगा आपका। क्या बाय प्रोडक्ट निकलेगा, दो एच सी एल। तो कितने क्लोरीन बचे, चार क्लोरीन बचे। अब इन चार क्लोरीन में से दो क्लोरीन ये सल्फर ले जाएगा, तो ये क्या बना देगा आपके पास, S to C L two, क्योंकि दो है ना मोल्स, तो सल्फर भी कितने हैं, दो, तो ये दो क्लोरीन इससे ले जाएगा तो ये बना देगा S to C L two, ये बाई प्रोडक्ट हो गए। अब कितने क्लोरीन बचे, दो क्लोरीन बचे, तो वो जो दो क्लोरीन होंगे वो ये बॉन्ड में एस भी चला गया, एच भी चला गया, तो इस बॉन्ड के साथ एक क्लोरीन जुड़ जाएगा, ठीक है। तो दो एक मोल के साथ एक जुड़ेगा तो दो मोल के साथ दो जुड़ जाएंगे, तो मेरा बैलेंस हो गया। तो आपको करना क्या है बेसिकली, इस एस एच की जगह क्या जोड़ना है, सी एल जोड़ना है, ठीक है। तो आप जब इस एस एच की जगह सी एल जोड़ देंगे तो ये आपको जो है वो एक इंटरमीडिएट बनेगा डाई इथाइल थायोफॉस्फोराइल क्लोराइड, ठीक है, और साथ में S to C L two और टू एच सी एल जो है वो निकल जाएंगे, ठीक है। तो ये जो इंटरमीडिएट बना डाई इथाइल थायो फॉस्फोराइल क्लोराइड, ठीक है, ये इंटरमीडिएट बना, एस एच की जगह सी एल लगा दिया। तो इसकी रिएक्शन कराएंगे सोडियम फोर नाइट्रोबेंजोएट के साथ। किसके साथ कराएंगे, सोडियम ये फोर नाइट्रोबेंजोएट, फिनोलेट, सॉरी बेंजोएट नहीं फिनोलेट आएगा, सोडियम फोर नाइट्रोफिनोलेट, क्योंकि फिनोलिक OH होता है। तो इसके साथ जब रिएक्शन करेंगे तो यहाँ से NaCl निकल जाएगा और रेस्ट आपने जोड़ देना है, तो माइनस NaCl हो गया, बाकी rest as it is molecule, और इस ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन जो है वो इस फॉस्फोरस के साथ जुड़ जाएगी, O और ये नाइट्रो, तो ये स्ट्रक्चर किसका बन गया, पैराथियोन का, O O diethyl O four nitrophenyl phosphorothioate, ठीक है। तो it is synthesize from the diethyl dithiophosphoric acid by the chlorination, which will, which will give you intermediate known as di, uh, diethyl thiophosphoryl chloride. तो ये इंटरमीडिएट होता है, it is further reacted with sodium four nitrophenolate to yield the parathion, ठीक है। तो सिंथेसिस को याद करें, प्रैक्टिस करें इसकी। It is a powerful insecticide, ये बहुत पावरफुल होता है, ये किल कर देता है ऑल हार्मफुल इंसेक्ट्स को। और थोड़ा सा इसका यूज़ कम क्यों किया जाता है, क्योंकि कुछ कंट्रीज में बैन है, क्योंकि बहुत ज़्यादा टॉक्सिक इन नेचर होता है, यही इसका सीरियस डिसएडवांटेज है, ठीक है। टॉक्सिक तो है, ये सारे इंसेक्टिसाइड को किल कर देगा, वो तो अच्छी बात है, लेकिन ये ह्यूमन बींग्स के लिए या जो भी हमारे पास एक होता है टारगेट ऑर्गेनिज्म, एक होता है नॉन टारगेट, तो ये नॉन टारगेट को भी, टारगेट को तो किल करेगा करेगा, लेकिन साथ में जो नॉन टारगेट होगा उसको भी ये बहुत ज़्यादा हार्म पहुंचाता है, ठीक है। तो कई कंट्री ने इसको बैन भी किया हुआ है पैराथियोन को। तो ये मेरे पास ऑर्गेनोफॉस्फेट्स की जो है ये दो बड़े इंपॉर्टेंट कंपाउंड थे, Malathion, Parathion, इन दोनों की सिंथेसिस ही बड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पैराथियोन की बिल्कुल तो ईजी है, तो आपने दोनों ही प्रैक्टिस करनी है और दोनों ही आपने इसके जो है वो अच्छे से नोट्स जो है वो बनाने हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट कैटेगरी जो है वो organophosphates के बाद जो है वो हम करेंगे कार्बामेट्स। क्या करेंगे, कार्बामेट्स करेंगे, ठीक है। तो कार्बामेट्स का मैं आपको थोड़ा सा एक इंट्रोडक्शन सा दे देता हूँ कि कार्बामेट्स क्या होते हैं, ये हालांकि मैं अगले लेक्चर में आपको करवाऊंगा। तो देखो, carbamates are the special class of organic compounds, ठीक है, which are derived from carbamic acid. ये किससे ड्राइव किए होते हैं, कार्बेमिक एसिड के साथ जो है वो ये ड्राइव किए होते हैं। तो आपके पास जो है जो कार्बेमिक एसिड होते हैं, पहले तो आपको इसका स्ट्रक्चर पता होना चाहिए कार्बेमिक एसिड क्या होता है, ठीक है। It is also known as aminoformic acid, it is one carbon organic acid होता है। कि कार्बेमिक एसिड क्या होता है, देखो ये होता है carbamic acid, C O O H, है ना। फॉर्मिक एसिड क्या होता है आपके पास, फॉर्मिक एसिड आपके पास जो है वो होता है, कहाँ बनाऊँ आपको उसको, ठीक है। फॉर्मिक एसिड देखो आपके पास क्या होता है, फॉर्मिक एसिड होता है आपके पास H C double bond O O H, ठीक है। आपने इस एच की जगह क्या लगा देना है, अमाइनो ग्रुप लगा देना, क्या लगा देना है, अमाइनो ग्रुप लगा देना है, ठीक है। तो जब आप इसके साथ अमाइनो ग्रुप, अमीनो ग्रुप लगा दोगे एन एच टू, ठीक है, तो आपके पास बन जाएगा कार्बेमिक एसिड। तो मैंने क्या बोला, carbamates are special class of organic compound which are derived from carbamic acid. They are basically the ester या साल्ट ऑफ कार्बेमिक एसिड। इसका भी हम क्या बनाएंगे, एस्टर बनाएंगे या साल्ट बनाएंगे, तो उसी को क्या बोलेंगे, कार्बामेट बोलेंगे। तो देखो इसका मैं एस्टर बनाऊंगा तो इस ओ एच की जगह जो है वो वहाँ पे जो है वो मैं क्या लगा दूँगा, आ, कोई ग्रुप लगा दूँगा, ठीक है, वहाँ पे जो है मेरे पास, ठीक है, तो यहाँ एन एच ओ आर आएगा, ठीक है। तो ये मेरे पास जो है वो इस ओ एच की जगह जो है वो ओ आर ग्रुप लग जाएगा, तो ये मेरे पास जो है वो कार्बामिक एसिड एस्टर बन जाएगा। तो ये मेरे पास कार्बामेट है। इसकी मैंने फर्दर सब्स्टिट्यूशन कर दी, एन की जगह आर वन आर टू लगा दिया, यहाँ आर डैश लिख दिया, तो ये सब्स्टिट्यूटेड कार्बामिक एस्टर हो गया। इसी को मैं कार्बामेट बोलता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से इनके बेसिक डेफिनेशन है कि कार्बामिक एसिड जो होते हैं ये अमाइनो एसिड्स की तरह लगते हैं कि इसमें अमाइनो भी है और कार्बोक्सिलिक ग्रुप भी होते हैं ना। तो अमाइनो कार्बोक्स अमाइनो एसिड्स क्या होते हैं जिनमें अमाइनो ग्रुप भी हो और एसिडिक ग्रुप भी हो, तो लगते हैं कि they are like amino acids, है ना, contain acidic as well as basic group, but its properties are very different from the amino acid. इनकी प्रॉपर्टी अमाइनो एसिड की तरह नहीं होती है, बिल्कुल डिफरेंट होती हैं। और generally they are slightly basic in nature होते हैं, तो उनकी पीकेबी वैल्यू जो होता है आठ के करीब होती है। Carbamates are discovered in nineteen fifties and first carbamate used is carbaryl, ठीक है। तो दो तरीके के मेरे पास जो है वो इनके example है, एक है कार्बोफ्यूरोन आपके सिलेबस में और एक है कार्बेराइल है, ठीक है। तो इनकी सिंथेसिस बड़ी इंपॉर्टेंट क्यों बनती है, क्योंकि थोड़ा सा बच्चा जो है वो इसमें लगता है कि यार ये याद नहीं होगी, ये बड़ा पता नहीं क्या चीज़ है। तो ये आठ आठ नंबर का गारंटेड क्वेश्चन है, कार्बाफ्यूरोन एंड कार्बेराइल, ठीक है। तो ये मैं आपको अगले जो है वो लेक्चर में करवाऊँगा कि कार्बाफ्यूरोन एंड कार्बेराइल की सिंथेसिस जो है वो कैसे की जाती है, ठीक है। तब तक आप इसके नोट्स बनाएँ। Thank you students.